नमस्कार, ज्योतिष वाणी में आपका स्वागत है। आज का विषय है पितृदोष, पितृ ऋण और प्रेत दोष। तीनों चीज़ें अलग हैं। हालांकि पितृ ऋण के बारे में हमने यूट्यूब में लिंक डाल दिया है, आप उसको सर्च कर सकते हैं। और अब तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि ऐसे नए-नए वीडियो हम आपको बताते रहें और सारी जानकारी जो है ज्योतिष और परोविज्ञान की जानकारी जो है वो हम आपको बताते रहें। तो आइए बात करते हैं पितृदोष और पितृ ऋण, साथ में प्रेत दोष। काफ़ी लोगों को ये पता नहीं है कि पितृदोष क्या है, पितृ ऋण क्या है और प्रेत दोष क्या है। तो ये वीडियो के माध्यम से आपको थोड़ी बहुत जानकारी हम देने का प्रयास कर रहे हैं कि भाई तीनों में क्या डिफरेंस है। तो जो भी पूर्वज हमारे एक्सपायर्ड हो चुके हैं, गुजर गए हैं, उनमें से जो अनएक्सपेक्टेड गुजर गए हैं, जैसे कोई आग में जल के मर गया या पानी में डूब के मर गया या कोई एक्सीडेंट में गुजर गए, तो ऐसे लोग जिनकी आयु काफ़ी छोटी होती है उनको हम पितृ कह सकते हैं। लेकिन इसमें भी थोड़ी दुविधा है कि पितृदोष कब लगता है। जब वो अनएक्सपेक्टेड गुजर गए हो, छोटी उम्र में बहुत गुजर गए हो और आपको पता चले कि ये एग्जैक्ट पितृदोष है कि कुछ और है। पितृदोष के कुछ सामान्य लक्षण होते हैं कि भाई घर के अंदर पितृदोष अगर लगा हुआ होता है तो नॉर्मली क्या होता है कि जि-, जिन जातक के को रात को मरे हुए जो उनके पूर्वज हैं वो बार-बार सपने में आना, सपने में सांप का आना, सांप के साथ-साथ सपने में पानी का आना, ये कुछ लक्षण है पितृदोष के। पितृदोष के साथ-साथ ऐसा भी होता है कि जो बालक के पिताजी या दादा या चाचा कोई गुजर गए, उनसे कोई उनकी अधूरी इच्छा रह गई हो तो भी उनको बार-बार ये याद दिलाने के लिए सपने में आते हैं कि बेटा तेरा ये काम रह गया है या फिर तुझे ये ऐसा ऐसा कुछ काम रह गया है करके याद दिलाने की कोशिश करते हैं, वो पितृदोष में आते हैं। प्रेत दोष जो कि अलग है। प्रेत दोष में क्या होता है कि पितृ और प्रेत दोनों अलग चीज़ें हो गई है। अब वही इंसान कोई ऐसी जगह पे चा-, चौराहे पे कोई कोई एक्सपायर्ड हो गया है या फिर ऐसा कुछ हो गया है तो ये प्रेत योनि में चले जाते हैं।
पितृ जो होते हैं वो शुभ होते हैं और प्रेत जो होते हैं वो अशुभ होते हैं। काफ़ी लोगों को पता नहीं होता कि दोनों चीज़ें अलग है, हालांकि है आपके कुटुंब के ही, लेकिन दोनों की दोनों चीज़ें जो है वो अलग है। वे पितृ के आते सपने में आते दिखाई देते तो आपको क्या करते हैं कि आपको कोई जानकारी देते हैं या आपसे बात करना चाहते हैं। वो उनकी जो उनके साथ बीता हुआ था या फिर उन वो अभी किस हालत में है। काफ़ी पितृ हैप्पी दिखाई देते हैं या फिर उनके साथ गुजारा हुआ वक्त आपको दिखाई देता है, तो ये सब पितृओं के शुभ निशानियां हैं। प्रेत कुछ अच्छा व्यवहार नहीं करते हैं। अगर प्रेत योनि में चले गए हैं वो और आपको परेशान हो रहे हो लाइफ के अंदर, तो वो प्रेत योनि में चले गए हैं। प्रेत योनि के कुछ ऐसे लक्षण हैं कि आप हमेशा बीमार रहना, साथ में कोई अदृश्य शक्ति हमेशा आपके आसपास घूमना, जैसे आपको रात को कहीं जा रहे हो या घर के अंदर भी, घर के अंदर ही आप अगर घूम रहे हो तो आपको ऐसा लगे कि आपके साथ कोई घूम रहा है, या फिर घर के अंदर कोई ना कोई पर्टिकुलर एक पर्सन जो है वो बीमार रहना। उसके साथ साथ क्या होता है कि अधिक भोजन लगना। आपको अगर अधिक भोजन लगता है कि आपको, आप सेटिस्फाइड ही नहीं हो रहे हो, खाना खा ही रहे हो कि ये खा लूँ वो खा लूँ, ऐसा होता है। और पर्टिकुलर खास दिन, अमावस्या के दिन या फिर संध्या समय पे, तो समझो कि आपके जो भी रिलेटिव एक्सपायर्ड हो चुके हैं वो प्रेत योनि में है। प्रेत योनि मतलब कोई भूत प्रेत ऐसा नहीं होता है। प्रेत योनि एक पूरी एक योनि होती है। हालांकि आप उसे प्रेत के साथ कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उनका भी एक पर्टिकुलर निवारण होता है। कोई उसके अंदर विधि या विधान उस तरह से कोई लाखों करोड़ों का खर्चा नहीं होता, लेकिन पर्टिकुलर उसका एक निवारण होता है जिसको करवाने के बाद आपके लाइफ के अंदर से काफ़ी परेशानियां जो है वो दूर हो जाती है। जिन लोगों को प्रेत योनि से डिफेक्ट होगी उनकी आंखें हमेशा लाल रहेगी, उनकी आंखों का रंग जो है वो गहरा हो जा हो गया होगा और आंखों के नीचे काले से डार्कनेस आ गई होगी। उसके साथ साथ उसकी जो दिमाग की हालत है, जैसे कहीं शांति से बैठा हो, कहीं बात चल रही हो, अपने आप अपना आपा खो बैठता है, वो आउट ऑफ कंट्रोल हो जाता है बात करते करते। तो ऐसे लोगों को ये याद रखना चाहिए कि उनके फैमिली में कोई अनएक्सपेक्टेड गुजर गया है तो वो प्रेत योनि में है। हालांकि पितृदोष में ऐसा नहीं होता है। पितृदोष के अंदर क्या होता है कि पितृ जो होते हैं वो अनसेटिस्फाइड होते हैं, तो थोड़ी बहुत आपको याद दिलाने की कोशिश करते हैं कि बेटा हमारा ये कुछ रह गया है, ये हमारा काम करो, ये काम करो। पितृ कभी परेशान नहीं करते हैं। काफ़ी व्यूवर्स फ़ोन करते हैं, पूछते हैं कि हमें पितृदोष लगा है, हमें पितृ परेशान कर रहे हैं। पितृ कभी परेशान नहीं करते हैं। प्रेत योनि में अगर वो है, अभी उनको मुक्ति नहीं मिली है, तो आपको वो 110% परेशान करेंगे, लेकिन उसको पितृ नहीं कह सकते। पितृ जो होते हैं वो अलग चीज़ है, प्रेत योनि में जो आत्मा गई है वो अलग चीज़ है। तो व्यूअर्स से मेरी यही गुजारिश है कि दोनों का आप इक्वल मत लीजिए। पितृदोष के लिए नॉर्मली उपाय होते हैं, ये मैं यूट्यूब लिंक में डाल देता हूँ, आप यूट्यूब सब्सक्राइब कर दीजिए और लिंक को जो है उसके अंदर पितृदोष के निवारण के क्या-क्या लक्षण हैं, पितृदोष के निवारण के क्या-क्या उपाय हैं, वो दोनों यूट्यूब में मैं लिंक डाल देता हूँ, तो आप उसको उस तरह से नियम जो है वो आप फॉलो कीजिए। नॉर्मली उपाय तो होते ही है कि पितृ के जो उपाय होते हैं वो उस तरह से आप कर सकते हो। फिर भी अगर प्रेत योनि के उपाय हैं तो प्रेत योनि के नॉर्मली कोई उसके उपाय नहीं होती है, पर्टिकुलर उसका समाधान ही होता है या उसकी जो विधि विधान होता है वही होता है। इसके अलावा क्या है कि व्यवहार, प्रेत, प्रेत योनि में अगर आत्मा चले गई है तो आपका फैमिली के अंदर व्यवहार जो है वो बहुत अलग होगा। आपका फैमिली धीरे धीरे करके चारों तरफ से कट ऑफ होता चला जाएगा। इसके साथ साथ रिलेशन काफ़ी जगह से बिगड़ जाएंगे। आपका अगर बीमारी घर के अंदर चलती रहेगी, इसके साथ साथ कोर्ट कचहरी, एक्सीडेंट, दवाइयाँ, ये सब घर के अंदर चलता रहेगा। अगर आपका सैलरी आ रहा है हर महीने तो 25-26 तारीख तक सैलरी जो है वो आपका ख़त्म हो जाएगा। आपको 5 दिन कुछ ना कुछ आगे पीछे करके निकालने पड़ेंगे। प्रेत योनि में अगर आत्मा है तो उसका पर्टिकुलर निवारण है, उसका निवारण कराना ज़रूरी है। इसके साथ स्वयं आप दुखी रहेंगे। पूरे दिन में 10 या 15 मिनट ऐसे जाएंगे कि आप सोचेंगे कि मैं इतना दुखी क्यों हूँ, सब लोगों की लाइफ ऐसी है, मेरी लाइफ ऐसी क्यों नहीं है। तो ये जो पर्टिकुलर आपके लाइफ के साथ हो रहा है तो वो प्रेत दोष है, प्रेत योनि के अंदर आपके पूर्वज की आत्मा है। इस तरह से लाइफ के अंदर पितृदोष और प्रेत दोष दोनों अलग चीज़ें हैं। तो घर के अंदर इसके अलावा भी कुछ ऐसी है कि प्रेत दोष जब लगता है तो घर के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स आइटम्स जो है वो ज़्यादा बिगड़ेंगे, जैसे पंखे बार बार बिगड़ना, लाइट बार बार बिगड़ना, फ्रिज, टीवी, ये सारी चीज़ें बार बार बिगड़ती है। कोई बीमारी पर्टिकुलर होती है तो उसका इलाज नहीं मिलता है। बहुत बड़ी बात, आप पूजा करने बैठते हो तो आपको बार बार उबासी आती है।
ये अगर होता है आपके साथ, उबासी अगर आपको बार बार आती है तो समझ जाइए कि आपके कोई ना कोई पूर्वज, कोई ना कोई रिलेटिव आपके या जो है वो आपके साथ कनेक्टेड है कि भाई आप वो प्रेत योनि में है। इसके साथ आप पितृदोष अगर है तो वो आपके सपने में आते हैं तो आपसे, आप उनसे कुछ आपका सवाल है वो भी आप पूछ सकते हैं। वो अपने आपको स्वप्न में आके कुछ जवाब भी देते हैं। वो पितृदोष या पितृ है वो है, वो पितृ कभी नुकसान नहीं करते, हमने पहले भी बताया। प्रेत योनि में अगर है तो ही ये दिक्कत आती है, और पितृ जो है वो कभी ना कभी आपको फ़ायदा ज़रूर करवाते हैं, आपकी रक्षा करते हैं। उनका जो विधि विधान नियम है उनको आप समर्पित करते हो तो प्रेत योनि में ऐसा नहीं है। अगर प्रेत, प्रेत योनि में है अगर आपके पूर्वज की आत्मा, तो उनको मुक्ति के लिए एक छोटी सी पूजा होती है और उसका विधि विधान के साथ उनका तर्पण होता है, और ये विधि विधान के साथ तर्पण करने के बाद उनको मोक्ष मिलता है। तो काफ़ी व्यूअर्स की कन्फ्यूज़न थी, इसीलिए हमने ये छोटा सा वीडियो बनाया कि प्रेत दोष, पितृदोष और पितृ ऋण तीनों अलग चीज़ें हैं। फिर से हम एक बार कहते हैं कि अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हो सके उतना शेयर कीजिए तो काफ़ी लोगों को इस बारे में जानकारी मिल सके। नमस्कार।